अगर कोई हमसे पूछे कि हम कितने एनिमल्स के बारे में जानते हैं तो हमारा आंसर क्या हो सकता है? कुछ लोग कहेंगे 20, कुछ 40, 50 या फिर 100। लेकिन क्या आप जानते हो हमारी दुनिया यानी कि अर्थ almost 7.77 million species of animals से भरी पड़ी है। इतने एनिमल्स के बारे में जानना तो दूर, इनके नाम याद रखना ही इम्पॉसिबल है। हमारी आज की ये वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि हम इसमें जानने वाले हैं एनिमल्स से रिलेटेड कुछ ऐसे अमेजिंग और माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के बारे में जो आपने आज तक नहीं सुने होंगे, जिसे जानकर आपके मुंह से एक ही वर्ड निकलेगा, ऑसम। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का काउंटडाउन। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Mr. Profile. इस चैनल में आपका स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। नंबर सिक्स, कोआलास। इन जनाब को तो आपने डिस्कवरी या फिर एनिमल प्लेनेट पर जरूर देखा होगा। फ्लफी ईयर्स, राउंड हेड और स्पून शेप नोज वाले कोआलास अपने क्यूट और लवेबल अपीयरेंस के लिए काफी फेमस है। वैसे तो कोआलास के बारे में बताने लायक बहुत सी चीजें हैं, लेकिन इनमें से सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो मुझे लगी वो है इसकी फिंगरप्रिंट्स। हमने अक्सर ये सुना होगा कि इंसान मंकीज यानी कि बंदरों से काफी चीजों में मिलते जुलते हैं, बट ये बात जान के आपको हैरानी होगी कि ये जो कोआलाज होते हैं उनकी फिंगरप्रिंट्स ऑलमोस्ट हूबहू इंसानों जैसी होती है। बिलीव it और नॉट, इनकी फिंगरप्रिंट्स हमसे इतनी सिमिलर होती है कि इवन ऑस्ट्रेलियन पुलिस को ये डर लगने लगा कि कहीं क्राइम सीन्स पर ये कोआलास की वजह से इनकी इन्वेस्टिगेशन हैम्पर ना हो जाए। मतलब समझ रहे हो, अगर किसी कोआला को क्राइम करना हो तो उसे भी हैंड ग्लव्स पहनना जरूरी है। हम्म नंबर फाइव, पैरेट्स। पैरेट्स को अक्सर पायरेट्स के साथ एसोसिएट किया जाता है क्योंकि कार्टून्स और मूवीज में हमने देखा है कि हर समुद्री लुटेरे के पास एक पैरेट जरूर होता है जो पैरेट इन पायरेट्स की जासूसी करता है और इन्हीं मूवीज और कार्टून्स में इनकी एक बैड छवि बताई जाती है। लेकिन एक लेटेस्ट रिसर्च में एक बात सामने आई है जिससे पहले कही गई सारी बातें गलत साबित हो जाती है। दरअसल हम इंसानों को इन पैरेट्स से ये वाली बात सीखने की बहुत ज्यादा जरूरत है। सेल प्रेस नाम की एक वेबसाइट पर अफ्रीकन ग्रे पैरेट से रिलेटेड ये रिपोर्ट पब्लिश की गई थी जिसमें साफ लिखा था कि काफी लंबे समय तक इन पैरेट्स के हाव भाव पर नजर रखी गई तो पता चला जो अफ्रीकन ग्रे पैरेट्स होते हैं उनके अंदर नेचुरली एक दूसरे को हेल्प यानी कि मदद करने की भावना पाई जाती है। ये पैरेट्स सेल्फलेसली और वॉलेंटरीली एक दूसरे की हेल्प करते हैं, इवन अगर वो सामने वाला पैरेट उनका फ्रेंड ना हो तब भी। तो फ्रेंड्स, ये पैरेट्स के भाईचारे के बारे में जानकर आपकी आंखों में आंसू आए या नहीं? नंबर फोर बताने से पहले एक सवाल, क्या आप जानते हो दुनिया का सबसे फास्टेस्ट पंचेस मारने वाला शख्स कौन है? वेल, शायद आपके दिमाग में आया होगा माइक टाइसन या फिर मोहम्मद अली, है ना?
लेकिन रुकिए, आज हम आपकी नॉलेज में थोड़ा इजाफा करने वाले हैं, क्योंकि इस लिस्ट में जो अगला नाम है वो है मैंटिस श्रिम्प का। अकॉर्डिंग टू द स्टडीज, जो मैंटिस श्रिम्प होता है वो है दुनिया का सबसे फास्टेस्ट पंच मारने वाला प्राणी। यकीन नहीं होता ना, ये छोटे से दिखने वाले श्रिम्प की पंचिंग स्पीड है ऑलमोस्ट 50 माइल्स पर आवर, या फिर यूं समझ लीजिए कि इसके पंच 0.22 कैलिबर बुलेट से ज्यादा तेज हैं। देखा आपने, इसे कहते हैं छोटा बम और बड़ा धमाका। Number 3, lion. दोस्तों, अगर आप दुखी हो, मेरा मतलब है अगर आप मैरिड हो, तो ये वाली आर्ग्यूमेंट तो आपने जरूर सुनी होगी, जिसमें आदमी औरत लड़ते हैं कि वुमेन्स का काम ज्यादा होता है या फिर मेंस की जिम्मेदारियां ज्यादा होती है। इस बात को लेकर काफी बहस होती है। ये बात अलग है कि ना चाहते हुए भी हारते आप ही हो, क्योंकि वाइफ इज ऑलवेज राइट। लेकिन एक बात जानकर आपको हैरानी होगी कि कुछ जानवरों के केस में ऐसा नहीं है। बब्बर शेर यानी कि लायन की फैमिली में जो शेरनी होती है वो एक्चुअल में पूरी फैमिली का 90% काम कर लेती है। जी हाँ दोस्तों, वो शेरनी ही होती है जो अपनी फैमिली के लिए 90% शिकार कर कर लाती है, और जो मेल लायन होते हैं वो आराम से बैठकर खाते हैं, क्योंकि मेल लायन का काम सिर्फ इतना होता है कि वो आउटर डेंजर से अपनी फैमिली की हिफाजत करे। अब इस मेल लायन से प्रभावित होकर आप भी घर पर वेले मत बैठ जाना, क्योंकि जो इंसानी वाइफ्स होती हैं उनकी सहनशील शक्ति शेरनियों से काफी कम होती है। आप समझ रहे होंगे। नंबर 2, अगला फैक्ट्स है हम सब की चहीती पुसी कैट्स के बारे में। डॉग्स और कैट्स इंसान के लंबे समय से साथी रहे हैं। हम में से बहुत से लोग एनिमल्स लवर होंगे जिन्हें अपने घर में ऐसे एनिमल्स को पेट बनाकर उनकी देखभाल करना पसंद होगा। लेकिन ये रिश्ता क्या कहलाता है मुझे नहीं पता, लेकिन ये रिश्ता काफी पुराना है। क्या आप जानते हो, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स की रिपोर्ट की मानो तो कैट्स को तकरीबन साढ़े नौ हजार साल पेट बनाकर पाला जा रहा है। दरअसल ये बात 2004 में सामने आई जब रिसर्चर्स को एक कैट की bones Neolithic village of Cyprus में मिली, जो कि ऑलमोस्ट साढ़े नौ हजार साल पुरानी थी, और वो बोन्स ह्यूमन बोन्स के साथ इस तरह दफनाई गई थी जिससे ये अंदाजा लगाया गया कि वो कैट उस शख्स की पेट थी। Strange. Number 1, bottle nose dolphins. पूरी दुनिया में ऑलमोस्ट 70% से लेकर 95% तक के लोग राइट हैंडेड है। बहुत से रिलीजियस बिलीफ के हिसाब से कोई भी काम शुरू करने के लिए राइट हैंड का इस्तेमाल को सही माना गया है। शायद इसीलिए हमको लेफ्ट हैंडेड लोग काफी कम देखने को मिलते हैं। जब फ्लोरिडा डॉल्फिन कम्युनिकेशन प्रोजेक्ट द्वारा बॉटल नोज डॉल्फिन पर नजर रखी गई तो एक शॉकिंग बात सामने आई, वो इंसानों की ही तरह मोस्टली राइट हैंडेड होती है। इनफैक्ट जो सैवी स्विमर्स होती हैं वो तो इंसानों से भी ज्यादा राइट हैंडेड मानी गई हैं। जब इनको फीड करने के लिए पीछे से खाना डाला गया तो ये ऑलमोस्ट 99.44% ऑफ टाइम राइट हैंड का इस्तेमाल करते हुए टर्न हुई, जिससे इनका राइट हैंडेड होने का पता चला। कूल हाँ। तो दोस्तों, ये वीडियो में बताई गई इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।